नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। आज आप सोच रहे होंगे कि आज मैं चाय की प्याली के साथ क्यों एंकरिंग कर रही हूं, क्योंकि आज International Tea Day है। जी हाँ, भारत में चाय के शौकीन आपको बहुत मिल जाएंगे और हर जगह पर चाय बिकती हुई भी आपको नजर आएगी, भले ही कुछ और मिले ना मिले। तो चाय कैसे भारत में आई? क्या भारत में ही सबसे पहले चाय देखी गई या चाय का इस्तेमाल हुआ? ये सभी चीज़ें आज जानेंगे। सुबह आंख खुलते ही चाय की तलब लगना ये सिर्फ भारत के लोगों की आदत नहीं है, बल्कि इसकी आदत कई और देश के लोगों में भी खूब प्रचलित है और ये प्रचलन सैकड़ों सालों से चला आ रहा है। दरअसल भारत में चाय की प्रसिद्धि कुछ इस तरह बुलंदियों पर पहुंच चुकी है कि भारत के लोग चाय को किसी दूसरे देश की खोज मानने को तैयार ही नहीं होते। मगर आपको ये जानकर हैरानी होगी कि चाय की खोज भारत ने नहीं बल्कि किसी अन्य देश ने ही की है, और तो और इसकी खोज भी महज एक हादसा थी। चलिए जानते हैं चाय की खोज कैसे हुई और ये भारत कब और कैसे पहुंची। पहली चाय का किस्सा, किस्से तो कई हैं पर उसमें से दो कुछ खासा मशहूर हुए हैं जो कुछ यूं हैं। पहली कहानी की माने तो करीब 2700 ईसा पूर्वी चीनी शासक शेन नुंग बगीचे में बैठे गर्म पानी पी रहे थे। तभी अचानक हवा के कारण एक पेड़ की पत्ती उस पानी में आ गिरी, जिसके बाद पानी का रंग बदल गया और पानी से एक महक सी उठी। राजा ने चख के देखा तो उसका स्वाद उन्हें बहुत पसंद आया। इस तरह चाय का आविष्कार हो गया। वहीं एक और कथा के अनुसार छठवीं शताब्दी में चीन के हुनान प्रांत में भारतीय बौद्ध भिक्षुक बौद्ध धर्म कई दिनों तक बिना सोए ध्यान साधना किया करते थे, जिस दौरान वो जागे रहने के लिए एक खास पौधे की पत्तियां चबाया करते थे और बाद में यही पौधा चाय के पौधे के रूप में जाना जाने लगा। हालांकि अब तक जब तक भारत आधुनिक नहीं था या दुनिया आधुनिक नहीं थी, तब तक तो पत्तियों से ही एक सिंपल चाय बनाई जाती थी और चुस्कियां भरी जाती थी। लेकिन आज के दौर में जैसे जैसे दुनिया आधुनिक हो रही है, वैसे वैसे तमाम जो फ्लेवर्स हैं चाय के वो सामने आने लगे हैं। ग्रीन टी ऐसी भी चीज़ें जो हैं वो सामने आई हैं और माना जाता है कि ग्रीन टी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, चाहे उसमें ऑर्गेनिक हो और या फिर फ्लेवर वाली हो। बाज़ारों में भी आपको आसानी से मिल जाएगी और लोग ऐसी चाय का भी लुत्फ़ उठाना बहुत पसंद करते हैं। लेकिन जो टपरी की चाय है ना, देश में यानी भारत में उसके शौकीन बहुत ज़्यादा हैं।
अब आगे बढ़ते हुए कुछ और चर्चा करते हैं चाय पर। भारत में चाय की दस्तक तकरीबन 1824 में बर्मा, जो अभी म्यांमार है, और असम की सीमांत पहाड़ियों पर चाय के पौधे पाए गए। अंग्रेजों ने चाय उत्पादन की शुरुआत 1836 में भारत और 1867 में श्रीलंका में की। शुरुआती दिनों में खेती के लिए बीज चीन से आयात किए जाते थे, क्योंकि वहीं से उसका आविष्कार हुआ, लेकिन बाद में असम के चाय के बीजों का उपयोग होने लगा। भारत में चाय का उत्पादन मूल रूप से तो ब्रिटेन के बाजारों में चाय की मांग को पूरा करने के लिए किया गया था। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक भारत में चाय की खपत ना के बराबर थी, लेकिन आज भारत के हर चौराहे नुक्कड़ों पर आपको कुछ मिले या ना मिले, चाय ज़रूर मिल जाएगी और चाय पर चर्चा करते हुए यार दोस्त भी मिल जाएंगे। अब चाय का वर्गीकरण समझिए। चाय का वर्गीकरण खेती के स्थान के हिसाब से किया जाता है, जैसे चीनी, जापानी, श्रीलंका, इंडोनेशिया और अफ्रीकन चाय। कुछ नाम क्षेत्र विशेष के अनुसार हैं, जैसे भारत में दार्जिलिंग, असम, नीलगिरी, श्रीलंका में उवा और डिम्बुला, चीन के अनहुई प्रांत के कीमन क्षेत्र की किमुन चाय और जापान की एंशु चाय। तो देखा आपने, चाय के शौकीन सिर्फ भारत में ही नहीं, देश भर में और दुनिया भर। तो देखा आपने, चाय के शौकीन भारत में ही नहीं, दुनिया भर में है और हर जगह चाय को अलग-अलग नाम दिया गया है। तो आज International Tea Day पर यह हमारी खास पेशकश। कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा।